हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई क्लास में। यह आपकी contract law की क्लास है। Contract law basically आपका जो है सेकंड सेमेस्टर में पूछा जाता है या फिर अदर भी सेमेस्टर में पूछा जाता है। ये क्लास में आपका सिंपल सा चीज़ जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो क्वेश्चन करवाएंगे। अगर जो आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कीजिएगा और अपना सजेशन दीजिएगा कि आपको किस चीज़ पे आपका वीडियो चाहिए, ठीक है, हम आपको वो करवा देंगे। और आप एक विश्वास बना के चलिए, अगर जो आपको कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं किसी यूनिवर्सिटी का तो आप वो हमको एक बार चाहो तो आप बता दीजिए, ठीक है, हम आपको उस यूनिवर्सिटी का पूरा कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाएंगे फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर लास्ट सेमेस्टर तक, ठीक है। तो आप विश्वास बना के चलिए, हम आपका जो है कोई भी ऐसा चीज़ें नहीं करवाएंगे जो आपके लिए जो हानिकारक हो। ऐसे क्वेश्चन जो है हम आपको करवाएंगे जो आपके यूनिवर्सिटी में आते हों। जो पिछले हमारे क्वेश्चन हैं या फिर पिछले जो बच्चे ने एग्ज़ाम दिए हैं तो उनके क्वेश्चन हमेशा जो है 100 में से जो है आपका 100 में से 70 क्वेश्चन उनके लगभग के हमेशा ही आते थे, ठीक है। तो एक अच्छा सा रेशियो रहा है, आप भी जो है एक बार विश्वास करके देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो आपका क्वेश्चन है, संविदा विधि का उद्देश्य पालन की है, उद्देश्य वचन पालन की बाध्यता को पूर्ण करना है। तो संविदा विधि आपका क्या है? संविदा एक आपका जो है यह आपका क्या है, यह आपका लॉ के रूप में है, और लॉ के रूप में है तो यह जाहिर सी बात है सामाजिक और नैतिक चीज़ों पे जो है ज़्यादा नहीं जाएगी। यह आपका सिंपल सा चीज़ आपका विधिक बाध्यता को पालन करना इसका उद्देश्य होता है, ठीक है। संविदा विधि का जो उद्देश्य विधिक चीज़ों को पालन करना होता है। भारतीय संविदा अधिनियम indian contract act जो यह लागू हुआ था वह आपका 1872 में लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? 1872 में। अब एक्ट की हम आपको बात बताते हैं, कहीं पे कोड लिखा होता है और कहीं पे एक्ट लिखा होता है। आप लोग पढ़ते होंगे सिविल प्रोसीजर कोड और आपका Indian evidence act, Indian contract act, ठीक है, ये आपका ऐसे लिखा होता है। तो इसका एक्ट और कोड में डिफरेंस क्या होता है इसको यहाँ पे हम पहले आपको समझ लेते हैं। कोड जो होता है और एक्ट जो होता है, एक्ट जो होता है, एक्ट हमारा जो है पार्लियामेंट, कोई भी लॉ होता है, कोई भी चीज़ें होती हैं वो पार्लियामेंट जाता है, वहाँ से पास होता है, फिर उसकी एक डेट आती है, फिर वहाँ लागू होता है। वह हमारा एक्ट होता है जो हमारे इंडियन पार्लियामेंट में होता है। कोड वो होता है जो हमारा जो है वो पार्लियामेंट में नहीं गया होता है, गया होता। अब यहाँ पे आप लोग बात करते होंगे जैसे आपका जो है एविडेंस है या फिर जो है इंडियन contract act है, तो contract act जो है 1872 में बना, तो तब तो हमारा पार्लियामेंट था नहीं। तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे सिंपल सा चीज़ें ये हैं कि जब हमारा जो है कॉन्ट्रैक्ट पार्लियामेंट में, ये जो 1872 में हमारा पार्लियामेंट नहीं था, लेकिन उसके जो रूल थे बहुत से सारे रूल जो है चेंज हुए हैं। तो वो जो रूल चेंज होते गए तो एक बार फिर उसका जो सीधे नाम जो है पार्लियामेंट के द्वारा उसको एक्ट में कन्वर्ट कर दिया गया, क्योंकि पिछली काफ़ी चीज़ें वहाँ पे चेंज हो गई। तो वहाँ पे पार्लियामेंट में गया नहीं, लेकिन उसकी चीज़ें चेंज होती रही हैं, तो उसको जो सिंपल सा एक नाम में उसको एक्ट बोल दिया गया, ठीक है। तो हमारे जो अब जो हमारे नए कानून आएंगे वो हमारे कोई कोड नहीं आ रहे हैं, वो हमारे एक्ट आएंगे। जब वो कानून जो है पहले पास होंगे, ठीक, फिर राष्ट्रपति जो है उस पर जो है अपना साइन करेगा, फिर उसके बाद वो जो है पब्लिश होंगे, फिर एक डेट के बाद वो लागू होंगे, तो वो हमारे सारे एक्ट बनते हैं। तो एक्ट और कोड में आपको उम्मीद करता हूँ डिफरेंस आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे 1872 में आपका indian contract act आपका आया, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन कौन सा है, यह जो 1872 में तो आया लेकिन किस डेट में आपका लागू हो गया, तो इसको हम यहाँ पे देखते हैं। यह आपका 1 सितंबर 1872 में लागू हुआ था। कब? 1 सितंबर 1872 में लागू हुआ था। यह सिद्धांत की किसी पूछताछ के संबंध में दी गई सूचना प्रस्थापना के लिए आमंत्रण होती है, प्रतिस्थापित किया गया था। तो किसके द्वारा स्थापित किया गया था? यह हार्वे बनाम फेसी के वाद में स्थापित किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद क्रॉस प्रस्थापना से संबंधित है? तो आपका जो है ऑप्शन बी ट्रिम्ट बनाम हाफमैन एंड कंपनी का वाद हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, संविदा विधि का प्रभाव है। तो संविदा विधि का प्रभाव भूतलक्षी नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इस क्वेश्चन को ये एग्जाम में जरूर ही जरूर आएगा, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वैध प्रस्ताव का आवश्यक तत्व नहीं है? तो आवश्यक तत्व कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे वैध प्रभाव का आवश्यक तत्व आपका या किसी वृद्धनिष्ठ व्यक्ति को किया जाना चाहिए और सभी व्यक्तियों को नहीं, तो यह आपका वैध तत्व नहीं है। अगर जो आप हमको बताओगे कि थ्योरी करवाने को, तो हम आपको जो है एक एक टॉपिक की पूरी थ्योरी करवा देंगे, जिससे आपका कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। भले ही आप MCQ पढ़े हो या नहीं पढ़े हो, लेकिन आपको वो करवा देंगे पूरी थ्योरी, ठीक है। अब देखो थ्योरी में क्या होता है बेसिकली। अब मान लीजिए आपको कहीं से करार से, मान लीजिए आपके जो है 5 क्वेश्चन बने, आपको MCQ ने करार से आपने 5 क्वेश्चन MCQ के पढ़ लिए, ठीक। और करार आपको अगर जो हमने टॉपिक करवा दिया तो टॉपिक मान लीजिए आपको जो है 10 मिनट में हुआ, तो 10 मिनट में आपका कम से कम जो है 20-25 क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। तो 25 क्वेश्चन में से फिर करार का आपका चाहे जहाँ से क्वेश्चन आए, आप करार के क्वेश्चन को गलत नहीं करोगे, ठीक है। तो इसी तरह से जब हम लोग टॉपिक पढ़ लेते हैं तो वो हमारे लिए इजी हो जाता है पेपर को सॉल्व करने में, ठीक है। तो आप बताना, तो हम आपको सभी जो है टॉपिक की थ्योरी भी करवा देंगे। अगला आपका क्वेश्चन, प्रस्ताव की परिभाषा संविदा अधिनियम में कहाँ पर दी गई है? तो संविदा अधिनियम में प्रस्ताव की परिभाषा 2A में दी गई, धारा 2 सब क्लास आ में दी गई है। निम्नलिखित में कौन प्रस्थापना की वैध अभिस्वीकृति है? तो वैध अभिस्वीकृति जब अभिस्वीकृति प्रस्तावक द्वारा विहित रीत से जो है दी जाती है। कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो कथन सही करने के लिए जो है केवल कार्य ही वचन का प्रतिफल है, केवल प्रवृत्ति ही वचन का प्रतिफल है, या ऑप्शन सी केवल वचन ही प्रतिफल हो सकता है, या फिर ऑप्शन आपका डी कार्य प्रतिकृति या वचन में से कोई भी प्रतिफल हो सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए बी सी तीनों सही थे, और ऑप्शन डी में क्या है, तीनों का आंसर दिया गया है, तीनों है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रतिफल के संबंध में गलत है? तो प्रतिफल के संबंध में मान लीजिए आपका क्वेश्चन आ रहा है, तो हम प्रतिफल का अगर जो आपको पूरा टॉपिक ही करवा दें तो आपका इजी पड़ जाएगा। तो प्रतिफल जो है वचन ग्रहीता द्वारा ही दिया जाना चाहिए। प्रतिफल क्या होना चाहिए? वचन ग्रहीता के द्वारा दिया जाना चाहिए। प्रत्येक संविदा एक करार है, परंतु प्रत्येक करार संविदा नहीं है। प्रत्येक संविदा कॉन्ट्रैक्ट क्या है? करार है, लेकिन करार कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, नहीं, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, हम आपको समझाते हैं। देखो इसका मतलब ये है, अब जैसे मान लीजिए ये एक ए पर्सन है, एक ये बी पर्सन है, ठीक। इसने इसको बोला कि आप हमें 20 रुपये दीजिए, हम आपको ये काम कर देंगे, ये काम कर देंगे, ठीक है, ये काम कर देंगे। तो ये आपका क्या है, एक करार है, क्योंकि यहाँ पे कोई निश्चित चीज़ नहीं है। तो यहाँ पे यह एक करार है और करार आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, ठीक। अगला पर्सन है ए और बी, ठीक है। इसने इससे बोला कि हम आपको हम आपको बोझ उठाने के लिए या फिर जो है कोई भी काम करने के लिए बोझ उठाने के लिए 20 रुपये देंगे अगर आपने उठाया, तो ये क्या है, ये आपका कॉन्ट्रैक्ट है। जब दोनों का वहाँ पे काम हो रहा हो, दोनों का आपका वहाँ पे नियत दिख रही हो कि ए और बी दोनों का फायदा हो रहा हो, ठीक है, उसके रिगार्डिंग उसका फ़ायदा हो रहा, उसके रिगार्डिंग उसका फ़ायदा हो रहा, तो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होता है। जहाँ पे दोनों का फ़ायदा होता है वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो ऑप्शन यहाँ सही है, ठीक है। प्रत्येक संविदा एक करार है, परंतु प्रत्येक करार संविदा नहीं है। संविदा बनने के लिए एक करार से उत्पन्न होना चाहिए। क्या उत्पन्न होना चाहिए? सामाजिक आभार, विधिक आभार या फिर पर्सनल आभार या फिर आर्थिक। तो यहाँ पे विधिक आभार आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, वचन के प्रवर्तनी होने के लिए किन किन बातों का आवश्यक होना चाहिए? तो यहाँ पे प्रस्ताव, स्वीकृति, प्रतिफल, ये सारी चीज़ें वहाँ पे होनी चाहिए। प्रतिफल की आवश्यक विशेषता यह है कि वह वचनदाता की इच्छा एवं या अनुरोध पर दिया गया हो। कौन सा कथन सही है? तो शून्य करार हमेशा अवैध होता है, अवैध करार हमेशा शून्य होती है। तो यहाँ पे आपका ये करेक्ट है, अवैध करार हमेशा शून्य होती है। तो ये भी आपका जो है शून्य करार, अवैध करार, वैध करार, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनका भी टॉपिक आपको करवाना है, आप जब बताना हम करवा देंगे। अगला आपका क्वेश्चन है, एक व्यक्ति जो संविदा का पक्षकार नहीं है परंतु उसका उस संविदा के प्रतिफल में कुछ हित है, तो वहाँ पे संविदा का परिवर्तन करा सकता है। अगला आपका क्वेश्चन है, कालिल बनाम कार्बोलिक स्मोक बाल कंपनी का वाद किससे संबंधित है? तो यह आपका प्रस्ताव, स्वीकृति, प्रतिफल और बाजी करार से संबंधित है। आपका यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन आता है, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन है, किस विधि विशेषज्ञ का कथन है कि संविदा फालतू समय की मजकबाजी नहीं है? तो यहाँ पे लॉर्ड स्टोबेल हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, सही कथन को इंगित करो। निविदा आमंत्रित करने की सूचना एक प्रस्थापना होती है, एक चलत प्रस्थापना होती है, या फिर ऑप्शन सी एक प्रस्थापना नहीं परंतु एक प्रस्थापना करने के में नियंत्रण यह रखती है। अगला आपका क्वेश्चन है, एक निष्पादित प्रतिफल से तात्पर्य है। तो निष्पादित प्रतिफल मतलब संविदा के निर्माण के समय कोई वस्तु जो वचनदाता की इच्छा पर दी जा चुकी हो।
और अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा वाद वचनात्मक विबंध से संबंधित है? तो यहाँ पे केदारनाथ बनाम गौरी मोहम्मद हो जाएगा, ठीक है। आज की क्लास में इतने क्वेश्चन मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर। और अगर आपको कोई भी इशू आता है, ठीक है, तो आप हमको जो है कमेंट में बताइएगा। और अगर जो आपको पूरा टॉपिक करवाना है तो हम आपको पूरी टॉपिक करवा देंगे। बस आपको क्या करना है, आपको वीडियो को शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। Thank you, take care.